वीडियो जैसे मैंने आपको खोल के दिया है, पूरे मार्केट में नहीं है, यूट्यूब में पहली बार है। सो इस वीडियो का फ़ायदा उठाइएगा, इसको पूरा देखिएगा या इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, आपकी मर्जी है, बट इसको देखिएगा ज़रूर और लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट क्या चाहिए, और अगर इसके बारे में कुछ पूछना है तो भी कमेंट कीजिएगा, मैं आंसर दूंगा, ठीक है, यूज़ कर सकते हो।
भी लगाओ उसको
साथ ही उन्होंने उसको हाई स्पीड बनाने की भी कोशिश की। सो आप देखिए ऊपर के जो ये सिरे हैं, तो बेसिकली अगर मैं इनको ए मान लूँ, इसको ए वन, इसको ए टू, तो इसका जस्ट नीचे का सिरे को यहाँ पर इसका बी वन, इसका बी टू जाएगा, क्योंकि चार दिन मैं आपकी आपके पैसे की सिक्योरिटी दूंगा।
अगर आप आएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा।
चार दिन बहुत होता है दोस्तों, क्योंकि हम दो घंटे नहीं पढ़ाते, हम चार घंटे नहीं पढ़ाते, हम बारह घंटे भी नहीं पढ़ाते, हम चौदह घंटे पढ़ाते हैं। और इस बात का प्रमाण तो आपको यार आगे ही लेना पड़ेगा। और आप सोचोगे ना कि यार ये लोग कैसे हैं, इन लोग के तो अलग ही नेक्स्ट लेवल पे टीचिंग लेवल है, और आपको लगेगा, और ये बात की गारंटी दूंगा, चार दिन पूरे पैसे वापस लेके जाइएगा अगर आपको चार दिन के बाद भी ऐसा फील हो तो।
सी कहते हैं।
दोस्तों इस type c के बारे में मैं आज आपको सारी बात करने वाला हूँ, पर उससे पहले इस चैनल, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, अभी आप लोग नए हो।
तो चलिए
सो कि आप अगर पुराने वीडियो देखोगे तो आपको बहुत सारे ऐसे वीडियो मिलेंगे जो पूरे मार्केट में है या पूरे अच्छे अच्छे पेड इंस्टीट्यूट वाले अपने इंस्टीट्यूट में नहीं पढ़ाते हैं या कहीं देते नहीं हैं। सो ये आपको फ्री में दे रहा हूँ। दूसरी चीज़,
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप लोग यार? इतना प्यार करते हो, thank you very much इतने वीडियो देखकर और ये व्यू और ये लाइक और comments, thank you very much. और दोस्तों जितने कमेंट्स कर सकते हो उतने कीजिए, जितने सवाल कर सकते हो उतने कीजिए, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है आपके सवालों का जवाब देना। सो, दोस्तों मेरा नाम है Devratn Agrawal और मेरे ऑफिशियल चैनल पे आप देख रहे हैं। आज मैं आपको बताने वाला हूँ type c के बारे में। आपने अभी तक पता नहीं इससे पहले type c के बारे में क्या नॉलेज लिया होगा, पर आज जो आपको नॉलेज मिलेगा ना वो प्रैक्टिकली एकदम सटीक मिलेगा और रिसर्च किया हुआ मिलेगा। गूगल का उठा के डाटा मैं आपको नहीं चिपकाने वाला और कुछ भी बातें आपसे नहीं कहने वाला बेकार सी जो आपको लगे कि यार आपके यूज़ की नहीं है। अगर ये वीडियो आपने पूरा देखा तो मुझे लगता है कि type c एक ऐसा सब्जेक्ट आपके लिए बन जाएगा जो आप किसी को भी समझा सकते हो। सो type c के बारे में आज हम बात करेंगे दोस्तों कि एडवांस हो रही है, ये टेक्नोलॉजी एडवांस होती जा रही है। और ये जो पहला रिवर्सेबल जो एक आया था, जो चार्जिंग सॉकेट जिसमें हम बात करें, वो आईफोन से शुरू हुआ था, पर आईफोन के बाद अब एंड्रॉयड में भी रिवर्सेबल चार्जिंग सॉकेट आ चुका है, जिसको हम type c कहते हैं। दोस्तों इस type c के बारे में मैं आज आपको सारी बात करने वाला हूं, पर उससे पहले चैनल, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। अभी आप लोग नए हो सो कि आप अगर पुराने वीडियो देखोगे तो आपको बहुत सारे ऐसे वीडियो मिलेंगे जो पूरे मार्केट में है या पूरे अच्छे अच्छे पेड इंस्टीट्यूट वाले अपने इंस्टीट्यूट में नहीं पढ़ाते हैं या कहीं देते नहीं हैं। सो ये आपको फ्री में दे रहा हूँ। दूसरी चीज़, आप अगर देखना चाहते हो हमारे स्टूडेंट का जलवा और उनका आउटपुट, उनका जोश, तो आप फेसबुक में जाकर आप सर्च कीजिए asiatelecom। और अगर आप हमारे स्टूडेंट बनना चाहते हो, लाइफ टाइम मुझसे सपोर्ट चाहते हो, लाइफ टाइम मुझसे पढ़ना चाहते हो और ऐसे ही अपडेट लेना चाहते हो, तो भैया ज्वाइन करो asiatelecom और asiatelecom के लिए आज ही कॉल लगाओ और अपनी सीट बुक करो। हालांकि लिमिटेड सीट है दोस्तों, हम 30-40 बच्चों को बिल्कुल नहीं पढ़ाते हैं। हमारे जो लिमिटेड होती है वो 20 से 25 बच्चे होते हैं। 40 बच्चे बैठकर पढ़ाना तो ये एक बिजनेस करना होता है, हमें ये लगता है। सिर्फ हमारा फोकस, क्योंकि हमारा फोकस ज़्यादातर प्रैक्टिकल कराने में है। हम ये बिलीव करते हैं कि अगर हमने आपको जितनी थ्योरी पढ़ाई उतना ही प्रैक्टिकल देना ज़रूरी है। अगर आप प्रैक्टिकल करेंगे तो ही आप ज़्यादा बेटर समझेंगे। इसलिए हम बहुत ज़्यादा 20, 40, 50 स्टूडेंट को पढ़ाकर उनको प्रैक्टिकल कराने में हमें दिक्कत जाती है, किसी भी इंस्टीट्यूट को जाती है। बट ये बिजनेस है, हर कोई कर रहा है। बट मैं आपसे यही एक गुजारिश करूंगा इस वीडियो के माध्यम से, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप उस किसी भी इंस्टीट्यूट में मत जाइए जहाँ पे 40-50 एक भेड़ बकरी ऐसा बच्चा घुसा रहे हैं। आप उस इंस्टीट्यूट में जाइए जहां एक मिनिमम कैटेगरी में बच्चों को लिया जा रहा है। अब दोस्तों हमारे यहाँ जो हमारी स्किल है या हमारा जो सिलेबस है वो काफ़ी अच्छा है। अगर आप आएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा, क्योंकि 4 दिन मैं आपकी आपके पैसे की सिक्योरिटी दूंगा। 4 दिन बहुत होता है दोस्तों, क्योंकि हम 2 घंटे नहीं पढ़ाते, हम 4 घंटे नहीं पढ़ाते, हम 12 घंटे भी नहीं पढ़ाते, हम 14 घंटे पढ़ाते हैं। और इस बात का प्रमाण तो आपको यार आगे ही लेना पड़ेगा। और आप सोचोगे ना कि यार ये लोग कैसे हैं, इन लोग के तो अलग ही नेक्स्ट लेवल पे टीचिंग लेवल है। और आपको लगेगा, और ये बात की गारंटी दूंगा, 4 दिन पूरे पैसे वापस लेके जाइएगा अगर आपको 4 दिन के बाद भी ऐसा फील हो तो। तो चलिए अब बात करते हैं type c का। दोस्तों type c में ना अगर मैं बात करूं, ये 2 वर्जन में आया है। थोड़ा बेसिक जानते हैं और थोड़ा बेसिक अपना बेस क्लियर करते हैं। ये मैं बात करूं 2 वर्जन में आया है, पहला वर्जन 2.0 और दूसरा वर्जन 3.0। अभी मार्केट में बात करेंगे तो दोनों ही वर्जन में ये चल रहे हैं, बट अगर हम बात करें ज़्यादातर जो हमारे नॉर्मल कैटेगरी के फ़ोन हैं उसमें 2.0 ही वर्जन आ रहा है। जितने भी 4G के फ़ोन अगर मैं बात करूं, पर जो अब 5G आने वाले हैं उसमें अगर मैं बात करूंगा तो आपको 3.0 वर्जन भी देखने को मिलेगा। 3.0 वर्जन मतलब दोस्तों एक हाई स्पीड मानी जाती है। 2.0 वर्जन में क्या होता था, अगर मैं बात करूं यहां पर 2.0 वर्जन में ये जो type c है 450 MB पर सेकेंड से स्पीड डाटा ट्रांसफर करता है, और 3.0 में ये दावा करता है 10 GB।
पर सेकेंड। हालांकि इतना नहीं होगा, ये जो स्टैटिस्टिक्स है ये रियल नहीं है। आप इसका आधा भी मानो या इसका एक परसेंट भी मानो तो एक जीबी भी सफिशियंट है अगर आपके डाटा ट्रांसफर ट्रांसफर के लिए। क्योंकि दोस्तों बहुत सारी चीज़ें रोल करती हैं। आप सिर्फ खाली सॉकेट ही लगाने से कुछ नहीं होता है, केबल का भी दम होना चाहिए, मोबाइल के प्रोसेसर में भी दम होना चाहिए, उसकी यूएफएस में है, उसकी रैम में, हर चीज़ में दम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इवन जहाँ से आप ले रहे हो उस उसमें भी वो ही प्रोटोकॉल्स होने चाहिए तो ही वो सेम होगा। यही टेक्नोलॉजी है और यही साइंस कहती है। आइए बात करते हैं अब इसके बाद। सो, इसको थोड़ा सा और डिटेलिंग करूंगा, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाऊंगा। दोस्तों ये रिवर्सिबल होता है, आप नोटिस करो ये रिवर्सिबल का मतलब क्या होता है। आप इसको इधर, क्योंकि क्या हुआ था, फीडबैक आए थे, अगर मैं रियलिटी बताऊं सो जब हम फीडबैक जाते हैं तो उन्होंने देखा कि एक सर्विस सेंटर में सबसे ज़्यादा क्या आ रहा है। सर्विस सेंटर में सबसे ज़्यादा आ रहा है कि लोग अपने चार्जिंग सॉकेट को ब्रेक कर रहे हैं, क्योंकि हम नींद में सोते हुए लगा रहे हैं और नशा करते हुए <laughs> लगा रहे हैं, आज जैसा भी लगा रहे हैं। तो बेसिकली अगर आप उसको ज़बरदस्ती लगा रहे हो तो वो ब्रेक हो जा रहा है। सो इसलिए उन्होंने बोला कि आप यहाँ लगाओ या वैसे लगाओ, कैसे भी लगाओ, उसको आप यूज़ कर सकते हो। साथ ही उन्होंने उसको हाई स्पीड बनाने की भी कोशिश की। सो आप देखिए ऊपर के जो ये सिरे हैं, तो बेसिकली अगर मैं इनको ए मान लूँ, इसको ए वन, इसको ए टू, तो इसका जस्ट नीचे का सिरे को यहाँ पर इसका बी वन, इसका बी टू, इस तरह से, तो ये रिवर्सेबल है। मतलब अगर आप बात करो जो ए वन है दोस्तों वही यहाँ पर, अगर मैं ये भी आपको दिखाऊं, जो ए वन है वही बी वन है, जो ए टू है वही बी टू है, जो ए थ्री है वही बी थ्री है। सिर्फ रिवर्सेबल है, मतलब एक साइड या तो ये यूज होगा, एक साइड या तो ये यूज होगा। आप नोटिस करो यहाँ पर 12 पिन है, यहाँ पर 24 पिन एक साथ कभी यूज नहीं होती है, क्योंकि हम चार्जिंग या तो ऐसे लगाएंगे तो सिर्फ 12 पिन यूज होगी, या हम ऐसे लगाएंगे तो फिर 12 पिन यूज होगी। 24 पिनें एक साथ कभी यूज नहीं होंगी, ठीक है। तो आइए बात करते हैं। सो सबसे पहले आप इसकी एक फोटो खींच सकते हैं। अब इसके बाद में मैं सेकंड इसको आ, आपको इमेज दिखाता हूं। चलिए, ये है type c का एक ब्लॉक डायग्राम, जहां पर आप नोटिस कर रहे होंगे कि यहां पर आप ये जो एपी है, एपी मतलब इसको हम अगर बात करें ये हमारा सीपीयू है, और यहाँ पर आप नोटिस कीजिएगा ये टाइप, यहाँ पर एक आईसी लगाई गई है और एक आईसी यहाँ पर लगाई गई है। तो USB 3.0 5 स्पीड, देखो अब यहाँ पे 5 गीगा पर सेकेंड की बात की गई है। पैसिव स्विच लगाया गया है आर एच टी एस के लिए, जो कंट्रोल करेगा इसको और एपी तक पहुंचाएगा, three point R H T X A P तक पहुंचाएगा। मतलब अगर हम बात करेंगे अभी नए फ़ोनों में तो क्या होने वाला है कि एक USB स्विच आईसी भी आपको देखने को मिलेगी, जो आपके फ़ोन में मदरबोर्ड में लगी होगी, जिसको आपको उसका भी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, आपके टीचर को नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, और जिस इंस्टीट्यूट में आप जा रहे हो उस टीचर को नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर उसको नहीं पता है तो वो क्या ही आपको अपडेट देगा और लाइफ में क्या ही मिलेगा। सो, अगर मैं बात करूँ, आज हम इन्हीं सारी चीज़ों की बात करेंगे कि ये सारी चीज़ क्या है। Type C detection, I two I two C slave. दोस्तों यहाँ पर एक आई टू सी कमांड है जो एक स्लेव आई सी जैसा काम कर रही है। खैर तो खैर अगर हम बात करें इसके भी अगर हम पहले के फोटोज देखें तो आइए थोड़ा सा type c को हम समझते हैं कि बेसिकली इसकी कॉन्फ़िगरेशन पिने, जो इसकी पिने का कॉन्फ़िगरेशन क्या है, ठीक है। सो आप नोटिस कीजिए दोस्तों, अगर मैं यहाँ पर इसको बताऊं तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर USB 2.0, 2.3, uh, USB 3.0 की बात की गई है। पर क्या आप अगर ये बोलें कि सर आ, मेरे फ़ोन में जो आया है, मैंने एक रेडमी का नोट 7 प्रो ख़रीदा है, उसमें type c है, तो क्या उसमें 3.0, 2.0 दोनों यूज़ कर सकता हूँ? बिल्कुल नहीं। सो, दोस्तों ये डिपेंड करता है आपके फ़ोनों को, जैसा मैंने बोला आपके हाई स्पीड डाटा ट्रांसफ़र के लिए हाई स्पीड प्रोसेसर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब आपको 5G processor use करना पड़ेगा और 4G में अभी वो टेक्नोलॉजी नहीं आई है। तो जितने 4G के सेट है वो USB 2.0 को ही सपोर्ट करते हैं। सो, अगर मैं बात करूँ, ये USB 2.0 है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये USB 2.0 है और दोस्तों ये है आपका USB 2.0, जिसमें जो पहले यूज होता था वो अभी भी यूज हो रहा है, बस ये रिवर्सेबल है। आप अगर अगर आप इस अगर आप इस ओर का पोर्शन यूज कर रहे हैं तो ये वाला यूज होगा, अगर आप उसको रिवर्स कर रहे हैं तो ये वाला यूज होगा। यूज होगा डाटा प्लस डाटा माइनस, जिससे हम आपके चार्जिंग सॉकेट को लगाकर जब हम यूएसबी केबल लगाते हैं और अपने डाटा को ट्रांसफ़र करते हैं। सो नोटिस किया होगा आपने कि आप जब भी डाटा को ट्रांसफ़र करते हैं या अपने पीसी से कनेक्शन बनाते हैं तो आपको यूएसबी केबल लगानी पड़ती होगी और आपका डाटा इसी से ट्रांसफ़र होता है, जो कि एक 450 MB पर सेकेंड के हिसाब से ट्रांसफ़र होता है। पर अभी भी डाटा इसी से ट्रांसफर हो रहा है। सो सर आप पूछेंगे कि USB 3.0 कहाँ यूज हो रहा है, मैं बताता हूँ, धैर्य रखिएगा भाई, रुक जाओ, पूरा वीडियो देखो, सारी चीज़ बताता हूँ, ठीक है। सो आप नोटिस कीजिएगा दोस्तों यहाँ पर, अब मैं आपको इसमें सारी पिने को गाइडलाइन, मतलब एक एक पिन की गाइडलाइन आपको बताता हूँ, कॉन्फ़िगरेशंस बताने की कोशिश करता हूँ। तो अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों, अगर मैं बात करूं यहां पर सबसे पहले, तो यहां पर आपको A1 यहां पर आपको ग्राउंड मिलेगा। मतलब एक इस, अगर मैं देखो दोस्तों सबसे पहले ना इजी समझ लो, आप सबसे पहले ऊपर की लाइन समझो, ठीक है, नीचे की ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगी, ठीक है। अगर तो इसकी ना दोनों तरफ की लाइनें इन्होंने ग्राउंड बताई गई हैं, ये भी ग्राउंड और ये भी ग्राउंड। अगर मैं आपको बोलूं, ये जो मैं कॉन्फ़िगरेशन समझा रहा हूं ये कंपनी की बनाई हुई डाटा शीट है, पर एक्चुअल में जब आप आ, किसी सीसी को चेक करोगे तो आपको कुछ और ही मिलेगा। सो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि सर प्रैक्टिकली मुझे एक वीडियो चाहिए, तो मैं प्रैक्टिकली इस सीसी को भी चेक करके आपको बिल्कुल बताऊंगा ताकि प्रैक्टिकली कैसे मिलेगा। हालांकि अभी तो हम फिलहाल अपने स्टूडेंट को दे रहे हैं। जैसे कि मैंने बताया ये भी मेरा ग्राउंड है और ये भी मेरा ग्राउंड है, ऊपर के दोनों सिरे को ग्राउंड दे दिया गया है। सेम अगर आप इसको रिवर्स करोगे तो भी ये भी आपका ग्राउंड होगा और ये भी आपका ग्राउंड होगा, मतलब आप दोनों साइड यूज कर रहे हो तो ही आपके ग्राउंड ग्राउंड है, ठीक है। आप इसको ए मानिए और जब रिवर्स कर रहे हैं तो बी मानिए, ठीक है।
अब जैसे ही, अब दोस्तों यहाँ पे आप नोटिस कर रहे होंगे, यहाँ पे आपको TX दिखाई दे रहा होगा और यहाँ आपको RX दिखाई दे रहा होगा। और आप नोटिस कीजिए यहाँ लिखा हुआ हाई स्पीड डाटा पाथ और ये लिखा हुआ है अल्ट्रानेट मोड, मतलब इसी स्पीड को उन्होंने 3.0 वर्जन का नाम दिया है। पर यह तभी यूज होगा जब आपके सर्किट में इसकी आरएक्स और टीएक्स की सप्लाई होंगी। पर अभी की डेट में अगर हम देखें आरएक्स और टीएक्स नहीं होता है, और ये जितने भी लाइन है या एनसीज होती हैं या ग्राउंड होती हैं, ये बात इंपॉर्टेंट है, ये बात इंपॉर्टेंट है, इसका ध्यान रखिएगा। सो, अगर मैं बात करूं सो जो टीएक्स, देखिए एक आरएक्स होगा ताकि रिसीविंग कर सके और एक टीएक्स होगा ताकि ट्रांसमिट कर सके। अब आप इसको पलट कर लगाएंगे तो आरएक्स इधर आ जाएगा और टीएक्स इधर आ जाएगा, वो एक ही चीज है, कुछ अलग नहीं है। मतलब आपके फोन में एक दो ही आरएक्स की लाइन है, आरएक्स वन, आरएक्स टू, या फिर बात करें RX positive, RX negative, TX positive, TX negative. अब यही आप पलट के लगाएंगे तो ये सिर्फ और सिर्फ कनेक्शन बदलेंगे, कनेक्शन वही लाइन होगी और कुछ भी लाइन नहीं होगी। अब अगर मैं बात करूं, आई होप कि आपने ये समझा होगा। अब इसके बाद दोस्तों ये जो लाइन है यहां से आपका 5 वोल्ट एंटर करता है और आपको पता होगा ये बीबस की लाइन है, ठीक है, जिसको वी चार्ज की लाइन भी कहते हैं, जिससे आपका वो वोल्ट एंट्री करता है, जिससे आपका जो सीसी का वोल्ट एंट्री करता है। सो आप इसको पलट के लगाएंगे तो अगर दोस्तों आप इसको पलट कर लगाएंगे तो आपका ये बी बस यूज होगा। तो दोनों ही साइड उन्होंने बी बस दिया हुआ है कि आप उसको कहीं भी लगाइए तो बी बस आपका यही पिन यूज होगा। अब उसके बाद बात आएंगे, यहाँ पर आप देखिए सी सी वन का यूज किया है और यहाँ पे सी सी टू का यूज किया है। दोस्तों जब भी, भी आप डायग्राम खोलेंगे तो आपको सी सी वन और सी सी टू भी आपको दिखाई देगा। कुछ कुछ फ़ोन में ये एन सीज हैं, कुछ कुछ में ये ग्राउंड दे दिए हैं, तो कुछ कुछ में दोस्तों ये फ़ोन, कुछ कुछ में कुछ डिवाइस में जैसे जिसमें पी एम आई अगर मैं बात करूँ 632 है तो उसमें एन सीज भी दे दी है, पर ऐसा नहीं है। कुछ कुछ डिवाइस में जैसे सैमसंग की डिवाइस ले लो तो उसमें आपको ये पूरी लाइन कनेक्शन आपको मिलेगी। तो ये होता है प्लग कॉन्फ़िगरेशन डिटेक्शन, मतलब ये बेसिकली आपकी केबल की डिटेक्शन लाइन है जो आपकी केबल को डिटेक्ट करती है। अगर आप इस साइड ए यूज करेंगे, फॉर सपोज ऐसा लगा रहे हैं, मान लीजिए ये ए है और ये बी है, आप ऐसा लगा रहे हैं तो ये सी सी वन यूज होगा, और अगर आप ऐसा लगा रहे हैं तो C T, C C two use होगा। दोनों ही लाइन एक ही है अगर, बट हाँ अलग अलग वे में जा रही है, पर दोनों ही लाइन एक ही है। डिडक्शन या तो ये होगा या तो ये होगा। तो बेसिकली यहाँ पर यह है प्लग डिडक्शन, जिससे आप देखते हैं कि once your became once became connection, जैसे आप कनेक्शन बनाते हैं ये आपको पहचानेगी आपकी केबल को। अब उसके बाद करते हैं दोस्तों, ये तो आपकी हो गई डाटा ट्रांसफर की, और ये जो सीरियल बस हो गई है दोस्तों, ये सीरियल बस भी आपका जैसे आईडी की लाइन आप इसको बोल सकते हैं। मतलब जैसे हम बात करते थे यूएसबी प्लस माइनस में, इसको आईडी की लाइन बोलते हैं, जिससे हम ओटीजी कनेक्ट करते हैं। सीरियल बस मतलब secondary secondary way of sharing data, जिससे हम आईडी की लाइन कनेक्ट करते हैं। सो आई होप कि आप इसको समझे होंगे। आइए इसमें कुछ और आगे बढ़ते हैं और कुछ चित्र देखते हैं यहाँ पर, जिनसे हम और कुछ भी समझ पाएँ।
सो नोटिस करो दोस्तों, यहाँ पर बहुत तरह तरह के आपको कनेक्टर्स दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। सो मैं सारे कनेक्टर्स को आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, वीडियो में बने रहे हो। सो आप देखो, ये है ना टाइप ए का कनेक्टर है, और यहाँ पर देखिए टाइप ए का कनेक्टर है, और देखो ये 3.0 है, ये 2.0 है। सो अगर मैं बात करूं 2.0 3.0 में क्या अंतर है, आपने अंतर देखा कि भाई जब हम 2.0 यूज करते हैं 5 पिन, तो सिर्फ D plus, D minus, V connection, I D और ग्राउंड। अब जैसे हमने type c यूज किया आर एक्स टी एक्स, सो वैसे ही आप नोटिस करो। सो आप इसमें देखो ये 3.0 में ना यहाँ पर इन्होंने आर एक्स और टी एक्स का यूज किया है, 2.0 में खाली डी प्लस डी माइनस का यूज किया है। तो ये सबसे बड़ा अंतर है। तो जब जब इसका प्रोटोकॉल बढ़े हैं, एडवांस हुआ है और इन्होंने अपनी हाई स्पीड को डाला है, पाथ डाला है, तो वो पाथ को उन्होंने आर एक्स और टी एक्स से डाला है। सो बेसिकली ये लाइनों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पर ये लाइन ज़रूरी नहीं है कि आपके वायर में भी हो, तो आपको हाई स्पीड केबल भी यूज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। एक अच्छी एम्पियर की केबल जो अच्छा चले, जिसमें लॉसेस कम हो, अगर मैं बात करूँ एनर्जी की। और यही चीज़ देखो, ये हो गया 2.0 और ये हो गया 3.0। और अगर मैं बात करूं, ये हो गया डाटा प्लस, और यहीं पे बात करेंगे तो ये आर एक्स टी एक्स। सो ये आर एक्स आपका ए का और ये आर एक्स आपके बी का, ये आपके प्लग डिडक्शन और ये सेकेंडरी बक्स मतलब आपकी I D की लाइन। सो ये आपने I hope कि समझा होगा। देखते हैं दोस्तों यहाँ पर। और सो दोस्तों देखिए, आप इसकी फोटो ले सकते हैं, बहुत अच्छा एक कनेक्टर मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। तो जैसे कि मैं फिर से बता देता हूँ भाई, ये भी, ये भी आपका ग्राउंड, ये भी आपका ग्राउंड, ये दो लाइन, तो basically T X plus T X minus और आर एक्स. तो ये जो दो लाइन है, ये आपकी लाइन है 3.0 की, ये जो दो लाइन है ये आपकी लाइन है 2.0 की, ये आपकी लाइन है प्लस फाइव की, और ये आपकी लाइन है डिडक्शन की, और ये आपकी लाइन है आईडी की। सो इस तरह से इसका कॉन्फ़िगरेशन बनता है, पर रियलिटी की अगर बात करें तो ऐसा नहीं होता है। चलो आप सोच रहे होंगे क्यों, तो आइए बात करते हैं इसकी। देखिए दोस्तों, मैंने आपके लिए एक नोट 7 प्रो का यहाँ पर डायग्राम यूज किया हुआ है। आप नोटिस करो यहाँ पे आपको 12 पिन दिखाई दे रही है। अब रिवर्सेबल है, या तो ए साइड लगा लो या तो बी साइड, कनेक्ट 12 ही होंगी, ठीक है। सो अगर मैं बात करूं यहाँ पर कनेक्टर्स हालांकि अलग अलग भी होते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर इसका डायग्राम की, सो दो, दोस्तों देखिए ये इसके डायग्राम है। अब इसको आइए बहुत डीप लेवल पे समझते हैं, ठीक है। और ध्यान रखिएगा type c का इस तरह का वीडियो जैसे मैंने आपको खोल के दिया है, पूरे मार्केट में नहीं है, यूट्यूब में पहली बार है। सो इस वीडियो का फ़ायदा उठाइएगा, इसको पूरा देखिएगा या इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, आपकी मर्जी है, बट इसको देखिएगा ज़रूर और लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट क्या चाहिए, और अगर इसके बारे में कुछ पूछना है तो भी कमेंट कीजिएगा, मैं आंसर दूंगा, ठीक है।
सो, अगर मैं बात करूंगा, आप देखिए दोस्तों ऑलमोस्ट इसमें ना आपको ग्राउंड मिलेगा। ये देखो आर एक्स टी एक्स पे, जहां आर एक्स और जहां टी एक्स होगा वहां आपको ग्राउंड इन्होंने पहले दे दिया। क्यों? क्योंकि ये जो है ये Redmi Note 7 Pro है, जहां पे केबल और केबल 2.0 वर्जन का यूज किया गया है, जहां पे आर एक्स टी एक्स नहीं है। आप नोटिस करो तो आगे आपको पिने क्या-क्या निकलती हुई नजर आ रही है। देखो प्लस फाइव, आप देखो USB D पर D plus D minus two point zero, और आप देखो सी सी वन और सी सी टू, सिर्फ ये चीज आप नोटिस करो, सिर्फ सी सी वन और सी सी टू आपको निकलती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही है। सो मतलब आप देखेंगे कि भैया यहाँ पर आर एक्स टी एक्स की तो बात ही नहीं की है। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि आपका जो सी पी यू है वो इतना स्मार्ट नहीं है, वो इतना फास्ट नहीं है कि वो आपके हाई स्पीड को वन जी बी, मतलब एक डाटा को वन जी बी के पार ले जाए। सो भैया उसके लिए आपका सी पी यू का स्मार्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। केबल लगाने से कुछ नहीं होगा, सॉकेट देने से कुछ नहीं होगा, तारें बोर्ड में भी देनी पड़ेगी, ठीक है। सो ये भी आप ध्यान में रखिएगा कि आपको अपना सर्किट भी समझ में आना चाहिए। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो बताएगा जरूर, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको बहुत कुछ समझाने की कोशिश की है और type c के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है। सो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगे और इस वीडियो में मुझे ढेर सारे लाइक चाहिए और कमेंट्स बताइए और क्या आप नेक्स्ट मैं आपके लिए बना सकता हूँ। और दोस्तों अभी मैं आपके लिए और बेहतरीन वीडियो लेकर आने वाला हूँ। सो ऐसे ही बने रहिए। Thank you very much.
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।